Hello friends, welcome back on my YouTube channel. तो दोस्तों, ये इस ड्रामा की एक्सप्लेनेशन का पार्ट नंबर एट है। अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक भी क्या कीजिए। तो लास्ट एपिसोड में हमने देखा था जीहुन अपनी शेफ को मनाने के लिए फ्लावर लेकर के जाता है कि वो रिजाइन ना करें। फिर सैमसन भी कहती है जब तक घुटनों के बल जा कर के फ्लावर नहीं देगा तब तक वो आने का सोचेगी भी नहीं। जीहुन कहता है क्या सच में ये ज़रूरी है? सैमसन कहती है हाँ, पहले मेरा दिल जीत के दिखाओ। अब जीहुन वो ना चाहते हुए भी बैठ ही जाता है घुटनों के बल और सैमसन को फ्लावर देता है। सैमसन उसे बड़े मजे आ रहे थे ये सब कुछ करके। वो फ्लावर ले लेती है मगर आने से साफ मना कर देती है। जीहुन कहता है ये कहाँ की बात हुई, अब तो मैंने फ्लावर भी बैठ के दिए हैं, कम से कम मेरे फ्लावर तो वापस देती जाओ अगर नहीं आना है तो। खैर अब यहाँ पे जीहुन सैमसन से कहता है जब तुमने इंटरव्यू दिया था तो तुमने कहा था कि तुम्हें बेकिंग से प्यार है, मगर ये क्या है, तुम्हें कम से कम वर्क एथिक्स तो होने चाहिए। दो हफ्ते दो मुझे, उसके बाद तुम भले ही चली जाना। अब जीहुन जब उसे बेकिंग और वर्क एथिक्स के नाम पे इमोशनल करता है तो सैमसन दो हफ्तों के लिए मान जाती है और गुस्से में वहां से जा रही थी, मगर जीहुन तो खुश था, चलो दो हफ्ते के लिए तो मानी। वहीं दूसरी तरफ हीजन वो अलग मिशन पे लगी हुई थी। वो जीहुन की मॉम को दिखाना चाहती थी कि वो बिल्कुल ठीक है और बीमार नहीं है, मगर जीहुन की मॉम वो उसे बिल्कुल भाव नहीं देती हैं। अब अगले दिन सैमसन वो अपनी असिस्टेंट इना की ट्रेनिंग डबल कर देती है ताकि वो जल्दी से ये सारा काम सीख जाए। और तभी वहाँ पे चाय दी आती है। वैसे ये पंचायत करने के लिए आई थी। सैमसन से कहती है मुझे पता चला है तुम्हारा जीहुन ओपा से ब्रेकअप हो चुका है, ये तो होना ही था। अब हीजन जो वापस लौट के आ गई है। सैमसन कहती है तुम्हारा हो गया हो तो जाओ यहाँ से, मैं बहुत बिजी हूँ। आईडी कहती है क्या मैं तुम्हारी ब्लाइंड डेट फिक्स कराऊं? सैमसन कहती है तुमने कोई चैरिटी खोल के रखी है। चायरी कहती है कहीं तुम फिर से मेरी ह्युनवो के पीछे ना पड़ जाओ। सैमसन कहती है किसने कहा मैं उसके पीछे पड़ी थी? चायरी कहती है तुम पेरिस में उसके पीछे पड़ गई थी। सैमसन कहती है ये अफवाह भी जरूर उसी बेवकूफ ने फैलाई होगी। चायरी कहती है ऐसी बदतमीज भाषा में बात मत करो और प्रॉमिस करो कि तुम मेरी हुनवो से दूर रहोगी। सैमसन कहती है दफा हो यहाँ से। चायरी कहती है पहले प्रॉमिस करो। सैमसन कहती है तू खुद तो जाने वाली है नहीं। उसके बाद वो उसके मुंह पे आटा मार करके उसे वहां से निकालने लगती है। चायरी कहती है कोई बचाओ, मेरे पीछे भूतनी पड़ी है। सैमसन कहती है दफा हो वरना तुझे भूतनी बना दूंगी। और वो चायरी को यहाँ से निकाल देती है। अब गुस्से में बड़बड़ाते हुए वो वॉशरूम में जाकर के बैठती है कि उसे ह्युनवो की वजह से कॉन्स्टिपेशन हो गया है और वो चाहती है कि ह्युनवो को भी पाइल्स हो जाएं। ह्युनवो बराबर वाले वॉशरूम में बैठा ही ये सब कुछ सुन रहा था। तभी उसका फोन रिंग करने लगता है और सैमसन कहती है आखिर कौन है उधर, बताओ मुझे। तब जीहुन कहता है वही जिसे तुम चाहती हो कि पाइल्स हो जाएं। तब सैमसन कहती है चोरी छुपे बातें सुनना गलत बात है। तब जीहुन कहता है मैं तो पहले से यहीं था, वैसे क्या तुम्हारे पास टिश्यू पेपर है? सैमसन कहती है नहीं तो, यहाँ तो बिल्कुल भी नहीं है। जानबूझ करके जीहुन को टिश्यू पेपर नहीं देती है। अब जीहुन उसे कहता है आखिर तुम फिर बाहर कैसे गई? सैमसन कहती है बस अभी भी एक सॉक्स बची है, क्या मैं तुम्हें दूं? जीहुन कहता है बस टिश्यू पेपर भिजवा देना। सैमसन कहती है आराम से बैठो अभी भिजवाती हूँ। मगर वो तो जाकर के खाना खाने लगती है और सब लोग पूछते हैं एक घंटे से ऊपर हो गया, कहीं भी बॉस दिख नहीं रहे हैं। सैमसन मजे ले रही थी और किसी को कुछ नहीं बताती है। तभी जीहुन भी अपना खाना लेकर के आ ही जाता है।
और सैमसन को खाना देते हुए कहता है कि तुम्हारे कॉन्स्टिपेशन के लिए अच्छा है। तब सैमसन भी कहती है, तुम भी ये खाओ, ये तुम्हारी पाइल्स के लिए अच्छा है। और सभी लोग हैरानी से जीहुन को देखने लगते हैं। बेचारा जीहुन बुरा फंसता है। तो वहीं अब सैमसन रेस्टोरेंट की बाकी लड़कियों के साथ रात को क्लब में जाती है। यहाँ वो जी भर के डांस करती है और जब बाकी लड़कियां लड़कों से मिलने के लिए जाती हैं तब सैमसन और कैप्टन जैंग को वहीं छोड़ दिया जाता है उनकी एज की वजह से। दोनों बड़बड़ा रही थी कि हमारी एज इतनी भी कहाँ हुई है। तो वहीं दूसरी तरफ हेनरी वो हीजन को कॉल करने की कोशिश कर रहा था, मगर हीजन वो जीहुन के साथ थी तो हेनरी का फोन ही नहीं पिक करती है। तो वहीं सैमसन गाना गाते हुए लौट रही थी, मुझे भी कोई ऐसा मिले जो सिर्फ मुझे ही देखे। और तभी अचानक से उसके सामने एक नशेड़ी आ जाता है जो उसे ही देख रहा था। वो तो वहां से डर के भागती है। खैर हीजन और जीहुन साथ में थे और सैमसन वो अभी भी जीहुन के बारे में सोच रही थी। जब उसकी मॉम घर लौट के आती हैं तो वो उसकी मॉम से मिल करके बहुत ज़्यादा रोने लगती है। आंटी तो घबरा ही जाती हैं और जा करके वो अपनी बड़ी बेटी से पूछती हैं, ये किसी को डेट कर रही थी और ब्रेकअप हो गया है जिसकी ऐसी हालत है। अब पता लगने पे कि ये अपने बॉस को ही डेट कर रही थी और ब्रेकअप हो चुका है। तो आंटी सैमसन की क्लास लेने लगती हैं कि किसने कहा था अपने बॉस को डेट करने के लिए, और बता मुझे उस नालायक ने तुझे क्यों छोड़ा, मैं लूंगी उसकी खबर मेरी बेटी को छोड़ने के लिए। वो आंटी रुकी नहीं रही थी, इन्हें कूटे जा रही थी। तब किम योंग बता ही देती है, मॉम की कॉन्ट्रैक्ट डेटिंग थी, आप कुछ नहीं कर सकती हैं। अब इसके बाद तो आंटी दोनों को ही पीट पीट के भूतनी बना देती हैं। जब उन्हें पूरी कहानी पता चलती है तो दोनों बैठी हुई थी लुटी पीटी हालत में अपनी मॉम के सामने। आंटी इनसे कह रही थी कि इसकी कीमत से पचास हजार रुपये है और वो फोन करके अपने घर बेचने की बात करती हैं। तब ये दोनों अपनी मॉम को रोकती हैं और ये दोनों भी नॉर्मल बहनों की तरह जब मॉम डांट रही थी तो आपस में हंस रही थी। खैर अगले दिन सैमसन की मॉम ही काफी गुस्से में रेस्टोरेंट पहुंच जाती हैं। वहां जाते ही कहती हैं, निकालो यहाँ के ओनर को बाहर अभी के अभी। मगर मिस ओ उन्हें अंदर जाने नहीं देती हैं और सैमसन की मॉम को उठा के बाहर फिंकवाने लगती हैं। मगर तभी ही जीहुन वहाँ आ जाता है और आंटी जीहुन से पूछती हैं, क्या तुम ही यहाँ के बॉस हो? जीहुन हाँ कहता है। उसके बाद तो सैमसन की मॉम उसे मारने लगती हैं, हिम्मत कैसे हुई इतनी छोटी उम्र में मेरी बेटी के साथ मजाक करने की। जीहुन वाज लाइक, आंटी आप हो कौन? फिर तभी मिस ओ आंटी के ऊपर पानी डालती हैं। तब आंटी कहती हैं, तो तुम मुझसे झगड़ना चाहती हो? और इसके बाद ये दोनों ही बाल पकड़ पकड़ के लड़ने लगती हैं। पूरा रेस्टोरेंट इन्हें अलग करने में लगा हुआ था और तभी सैमसन अपनी बहन के साथ भागी हुई आती है। मॉम मुझे शर्मिंदा करने के लिए आप ये क्या कर रही हैं? सब हैरान होते हैं कि ये सैमसन की माँ है। अब आगे सैमसन और सैमसन की मॉम जीहुन से बात कर रही थी। सैमसन की मॉम कहती हैं, हिम्मत कैसे हुई मेरी बेटी की कीमत पचास हजार लगाने की। वो अपने घर के कागज वहां रख करके कहती हैं कि ये सिक्योरिटी है और बहुत जल्द मैं तुम्हें तुम्हारे पचास हजार वापस कर दूंगी। जीहुन कहता है उसकी जरूरत नहीं है, मैंने सैमसन से बात कर ली है। आंटी कहती है बताऊं तुझे बेशर्म। बेचारा जीहुन तो डर के शांति हो जाता है। फिर आंटी कहती हैं और हाँ आज से सैमसन भी यहाँ काम नहीं करेगी। वो सैमसन से कहती हैं चलो मेरे साथ। सैमसन कहती है आप चलिए मैं आती हूँ। आंटी कहती हैं इस घटिया मुँह वाले से बात ही क्या करनी। जीहुन हैरान। खैर आंटी के जाने के बाद जीहुन कहता है तुम्हें तुम्हारी मॉम से सीक्रेट रखना चाहिए था। सैमसन कहती है तुम्हें क्या लगता है कि मैंने अपनी मॉम को बताया होगा? जीहुन कहता है कुछ भी हो तुम दो हफ्ते का कॉन्ट्रैक्ट पूरा करके जाओगी। सैमसन कहती है तुम क्या चाहते हो कि मेरी हड्डी पसली सब टूट जाए? ये तो बिल्कुल नहीं होने वाला।
वो वहाँ से ही मना करके चली जाती है। वो एक्चुअली काफ़ी इमोशनल हो गई थी यहाँ से जाते वक्त, और सभी लोग भी उसके जाने से उदास थे। सैमसन कहती है कोई पीछे नहीं आएगा, उसे गुड बाय कहना पसंद नहीं है। खैर सैमसन चली जाती है और जीहुन भी उसे अपनी विंडो से ही जाता हुआ देख रहा था, वो भी इमोशनल हो गया था। तब मिस जीहुन से कहती हैं अब सैमसन जैसी अच्छी शेफ दोबारा कहाँ मिलेगी। तो वहीं दूसरी तरफ किम योंग और शेफ ली को साथ में दिखाया जाता है। दोनों एक्चुअली लड़ते झगड़ते साथ में ड्रिंक्स के लिए चले जाते हैं। वहीं जीहुन जब रात को रेस्टोरेंट में अकेला था तो उसे ऐसे लगता है कि किचन में ही सैमसन है, मगर सैमसन नहीं थी, पड़ी थी तो उसकी कुकिंग रेसिपी वाली डायरी। वो उसे देख करके ही सैमसन को याद करने लगता है और फिर सैमसन को मैसेज करता है दस परसेंट सैलरी बढ़ाने का। सैमसन कहती है ये फिर मेरे साथ मजाक कर रहा है। वो उसका मैसेज ही डिलीट कर देती है। जीहुन फिर ट्वेंटी परसेंट का मैसेज करता है, मगर सैमसन मैसेज डिलीट करके कोई जवाब ही नहीं देती है। उल्टा वो जीहुन की दी हुई ड्रेस जाकर के बाहर डस्टबिन में फेंक देती है और उसके दिए हुए फ्लावर्स उन्हें भी वो अपने पास नहीं रखना चाहती थी, इसलिए गार्डन में डाल देती है। जीहुन अभी भी उसके मैसेज का इंतजार कर रहा था। अब रिप्लाई नहीं आता है तो वो खुद ही उसे कॉल करने लगता है, मगर सैमसन का फोन उसके पास नहीं था और ना ही वो फोन उठाने वाली थी। पता हीजन जीहुन को कॉल कर रही थी और जीहुन को जैसे ही फोन आता है वो कहता है हाँ सैमसन बोलो। तब हीजन कहती है क्या तुम सैमसन के कॉल का इंतजार कर रहे थे? जीहुन कहता है हाँ मुझे कुछ काम था। हीजन कहती है इतनी रात को? जीहुन हाँ कहता है। खैर हीजन से तो बात हो गई थी, मगर सैमसन का कॉल अभी भी नहीं आया था। अब अगली सुबह जीहुन को आवाजें आने लगती हैं सैमसन की, उठो, उठते क्यों नहीं हो, जाओ जाकर के मुंह धो, मैंने नाश्ता बना दिया है। जीहुन देखता है तो सैमसन नहीं थी, बस उसका सॉफ्ट टॉय था। वो तो घबरा ही जाता है, हर जगह सैमसन की आवाज़ें क्यों आ रही हैं। जाकर के सॉफ्ट टॉय को बाहर फेंकता है, मगर फिर से वो पिग वाला सॉफ्ट टॉय उसे हर जगह दिखने लगता है और ये बेचारा तो डर ही जाता है कि उसे क्या हो रहा है, हर जगह सैमसन की आवाज़ें क्यों आ रही हैं। मगर अब वो नींद से उठ जाता है, ये उसका सपना था और वो सॉफ्ट टॉय को साथ में लेकर के सो रहा था, जिसे वो गुस्से में नीचे ही डाल देता है कि उसके दिमाग के साथ ये क्या हो गया है। तो वहीं दूसरी तरफ सैमसन भी अपनी फैमिली से कह देती है कि आज वो अपना नाम बदलने के लिए जाने वाली है, तीस साल हो गए हैं उसे सैमसन नाम के साथ जीते हुए। तो आज उसकी मॉम कहती है ठीक है तुम अपना नाम बदल सकती हो। सैमसन और किम योंग तो हैरान ही रह जाती हैं क्योंकि उसकी फैमिली ने कभी उसे परमिशन नहीं दी थी नाम बदलने की। सैमसन कहती है मॉम आपकी तबीयत तो ठीक है। तब उसकी मॉम कहती है हाँ तीस साल तुम इस नाम के साथ जी हो तो कुछ भला तो हुआ नहीं है, अब हीजन नाम रख के भी देख लो, हो सकता है कोई लड़का ही मिल जाए, और नहीं मिला तो मैं तेरी चटनी बना दूंगी। वहीं दूसरी तरफ जीहुन वो सैमसन वाले टॉय को डस्टबिन में डालने के लिए जाता है, मगर वो अंकल कहते हैं कि इसे डस्टबिन में नहीं डाला जाता, जाओ इसे रिसाइकल बिन में डालो। और फिर से ये सॉफ्ट टॉय जीहुन के पास ही आ गया था। वहीं दूसरी तरफ जीहुन की मॉम को पता चल जाता है कि सैमसन ने काम छोड़ दिया है। वो भी परेशान हो जाती हैं कि अब जीहुन और हीजन को अलग कैसे करेंगी। वहीं जीहुन ये सॉफ्ट टॉय एक बच्ची को देने की कोशिश करता है, तब वो बच्ची कहती है अब मैं बड़ी हो गई हूँ, इस सॉफ्ट टॉय से आप ही खेलिए। जीहुन सोचता है ये हो क्या रहा है और तभी उसे फिर से सैमसन की आवाजें आने लगती हैं।
अब वो जाता है सीधे रेस्टोरेंट और किचन में जाके कहता है, सैमसन अपने सॉफ्टवेयर को तुम ही संभालो। तब इन्हा कहती है, वो तो काम छोड़ के चली गई हैं। वहीं दूसरी तरफ सैमसन वो अपना मेकओवर कराने के लिए गई थी। वो अपने बाल बनाते बनाते ही गधे घोड़े बेच के सो जाती है। खैर उसने अपने आप को और अपने बालों को तो नया लुक दे दिया था, अब बस कमी थी थोड़े से मेकअप की, तो वो मेकअप लेने के लिए भी जाती है। और उसके बाद सैमसन का तो लुक ही पूरा चेंज हो जाता है। आज वो जा करके ब्लैक कॉफ़ी ऑर्डर करती है क्योंकि अब वो फिट रहना चाहती है। और फिर वो सीधे कोर्ट जाती है अपना नाम चेंज करने की एप्लीकेशन देने के लिए। तो वहीं दूसरी तरफ जिहुन और हीजन वो मीजू को बाहर लेकर के आए थे उसकी थेरेपी के लिए। हीजन जिहुन से कहती है, तुम्हारे लिए टाइम निकालना मुश्किल होता होगा। जिहुन कहता है, अब तुम हो तो सही सैमसन, हम बारी बारी से इसे ले आएंगे। हीजन हैरान होती है कि जिहुन ने अभी अभी उसे सैमसन बुलाया है और उसे पता भी नहीं। जिहुन कहता है, क्या हुआ? हीजन कहती है, कुछ भी नहीं। आगे रास्ते में हीजन जिहुन से पूछती है, क्या तुम्हारी बात हो गई थी सैमसन से? वैसे तुम्हें बात क्या करनी थी? तब जिहुन कहता है, उसने काम छोड़ दिया है। हीजन कहती है, क्या ये सब कुछ मेरी वजह से है? जिहुन कहता है, नहीं ऐसा नहीं है। हीजन कहती है, मुझे ऐसे लगता है शायद वो तुम्हें लाइक करती है। चेंजू आइलैंड में उसकी तरफ से कुछ भी फेक लग नहीं रहा था। जिहुन कहता है, नहीं ऐसा नहीं है। वहीं दूसरी तरफ सैमसन ब्लाइंड डेट पे गई थी और यहाँ तो कोई अंकल जी ही उठ के आ गए थे। खैर सैमसन जैसे हर एक को टेढ़े जवाब देती है, इसे भी दे रही थी। तब ये कहता है, मैंने सुना था कि तुम थोड़ी सी चबी हो मगर तुम बदतमीज हो ये नहीं बताया था। सैमसन कहती है, मुझे भी कहा गया था कि तुम हैंडसम हो मगर ऊपर से नीचे तक कहीं से भी नहीं लग रहा है। फिर कहती है, अरे रे रे रे, मैंने तो फिर से उल्टा सीधा बोल दिया, क्या करूं, इस जबान पे कंट्रोल ही नहीं है। खैर चारी और ह्युनवो दूर से सैमसन को किसी और के साथ डेट पे जाता हुआ देख लेते हैं। चारी ह्युनवो को बताती है, इसका जिहुन ओपा के साथ ब्रेकअप हो गया है। ह्युनवो को तो ये जान के शायद खुशी हो रही थी। खैर वहीं जिहुन को सैमसन की याद आ रही थी क्योंकि रेस्टोरेंट में सैमसन के ना होने से काफ़ी मुसीबतों का सामना करना पड़ रहा था। वहीं सैमसन इस मोटे अंकल को अपनी बातों से पका पका करके यहाँ से भगा ही देती है। खैर तभी सैमसन के पास उसकी वही पुरानी ब्लाइंड डेट वाला लड़का आता है, जिस ब्लाइंड डेट को जिहुन ने पहले खराब कर दिया था। आज इस लड़के की ब्लाइंड डेट भी अच्छी नहीं गई। और फिर ये और सैमसन आपस में ही बैठ के बात करने लगते हैं। वहीं चायरी खबरी का काम करती है और जिहुन से कहती है, ओपा मैंने आपकी एक्स गर्लफ्रेंड को डेट पे जाते हुए देखा है, आपके साथ उसके ब्रेकअप को दो चार दिन हुए नहीं है और वो डेट पे गई है। जिहुन को बहुत जेलसी होने लगती है और फिर वो निकल जाता है सैमसन की डेट पर बात करने के लिए। खैर इसी के साथ ये वाले पार्ट की एक्सप्लेनेशन यहीं पे कंप्लीट होती है। मगर दोस्तों चैनल पे मैंने एक और कंप्लीट जापानीज ड्रामा की एक्सप्लेनेशन की है, अगर अभी तक आप लोगों ने जाकर के वो नहीं देखी है तो आप उसे भी जाकर के देख सकते हैं। साथ ही ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching, मिलते हैं बहुत जल्द।